Hello friends, welcome to SARASWATI CLASSES। आज का जो स्टूडेंट हमारा लेक्चर है वो है जनरल इंग्लिश का, और इस लेक्चर में स्टूडेंट 2018 से लेकर 2021 तक डीएसएसबी ने जितने भी ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाए हैं, चाहे वो टीचिंग पोस्ट के लिए हो या नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए हो, प्रत्येक एग्जाम में आपको दो या तीन सिनोनिम एंटोनियम देखने को मिलेंगे। आज अपने उसको डिस्कशन करेंगे और ये लेक्चर स्टूडेंट बहुत शानदार होने वाला है और ये लेक्चर उन सभी के लिए हेल्पफुल है स्टूडेंट जो डीएसएसबी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो टीचिंग पोस्ट के लिए हो या नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर आज का हमारा। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, जो कि पीजीटी 2021 में पूछा गया है। क्वेश्चन है चूज द वर्ड, उस वर्ड को चूज कीजिए नियरेस्ट इन मीनिंग, जो मीनिंग के बिल्कुल नजदीक दिया गया है। इट मीन्स ये अपने से इनडायरेक्टली कह रहा है कि अपने को उस वर्ड का सिनोनियम फाइंड करना है, मिलता जुलता उसका अर्थ वाला वर्ड फाइंड करना है। यानी वर्ड दे रखा है फिलिसिटी, और फिलिसिटी का मीनिंग होता है स्टूडेंट परम सुख प्राप्त करना, आनंद प्राप्त करना। आनंद मतलब प्लीजर, तो इसका एक सिनोनियम क्या हो गया, प्लीजर। तो फिलिसिटी का मतलब होता है आनंद प्राप्त करना, परम सुख प्राप्त करना, किसी से आशीर्वाद प्राप्त करना यानी ब्लिस, सुख चैन प्राप्त करना यानी हैप्पीनेस। तो ये इसके तीन क्या हो गए अपने पास, तीन हो गए सिनोनियम। और फिलिसिटी का जो सिनोनियम पूछा था तो जो थर्ड ऑप्शन है हैप्पीनेस, वो बिल्कुल सही है। अगर अपने और वर्ड देखें जो इसके तीन वर्ड दे रखे हैं उनका क्या क्या अर्थ है। पहला दे रखा है क्रेजीनेस। तो देखिए क्रेजीनेस का मीन्स होता है पागलपन। क्या होता है, पागलपन। नेक्स्ट अपने को दे रखा है अबंडन। अबंडन का मतलब त्यागना, समर्पण करना, गिव अप करना, ये इसका मीनिंग है। नेक्स्ट है कंटेंटमेंट। कंटेंटमेंट का अर्थ होता है एक तरह से संतोष प्राप्त करना, सेटिस्फेक्शन प्राप्त करना। ये इसके तीन वर्ड है, क्रेजीनेस पागलपन, अबंडन त्याग करना मतलब समर्पण करना, गिव अप करना। और चौथा जो वर्ड है वो है कंटेंटमेंट, इसका मतलब है संतोष, सेटिस्फेक्शन मिलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो डीएसएसबी पीआरटी में पूछा गया है, select the word that is similar in the meaning to the word given below. यानी जो अपने पास वर्ड दे रखा है उसका बिल्कुल सिमिलर फाइंड करना है, यानी अपने को क्या फाइंड करना है, सिनोनियम फाइंड करना है। तो वर्ड देखिए क्या दे रखा है अपने को, सब्सिडाइज। सब्सिडाइज या सब्सिडीज, आपने एक वर्ड देखा होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम निकालती है सब्सिडीज, तो सब्सिडीज का मतलब क्या होता है? अपने को कुछ अनुदान मिलता है, तो उसी से रिलेटेड ये है सब्सिडाइज मतलब सहायता प्राप्त करना, एक आर्थिक सहायता मिलना। क्या मिलना? आर्थिक सहायता मिलना या किसी से सहायता प्राप्त होना, सब्सिडाइज का मीनिंग होता है। तो अपने देखते हैं कौन सा ऐसा वर्ड है जो इसके बिल्कुल सिमिलर है। तो देखिए जो फोर्थ ऑप्शन है कंट्रीब्यूट, तो कंट्रीब्यूट का मीनिंग भी क्या होता है? सहायता मिलना। और सब्सिडाइज का मीनिंग भी क्या होता है? सहायता मिलना। तो ये इसका जो सिनोनिम है वो है कंट्रीब्यूट। तो आगे तीन वर्ड और देखते हैं क्या क्या इसके मीनिंग होंगे, क्या क्या अर्थ होंगे। तो थर्ड ऑप्शन दे रखे हैं अपने पास इरेटिक। देखिए इरेटिक दो तीन बार अपने डीएसएसबी एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। इरेटिक क्या होता है? इरेटिक का मतलब होता है अनियंत्रित, जो रुकता नहीं है कभी। क्या है? अनियंत्रित, अनियंत्रित या मैं कहूं अस्थिर, इसका मीनिंग होता है जो गतिशील रहता है। क्या रहता है? गतिशील। अगर मैं इसके सिनोनिम देखूं तो पहला सिनोनिम जो एक बार एग्जाम में पूछा गया है वो है अनसर्टेन। क्या है? अनसर्टेन। आपने कभी साइंस पढ़ी होगी तो अनसर्टेन मतलब होता है अनिश्चितता, जो जिसके बारे में कुछ अनुमान ना लगाया जा सके। या फिकल, फिकल भी एसएससी एग्जाम में पूछा गया है। इसका मीनिंग भी क्या होता है? इसका मीनिंग भी होता है गतिशील होना, अस्थिर होना, डांवाडोल होना। या आपने एक विज्ञान में एक वर्ड पढ़ा होगा साइंस में, डिस्प्लेसमेंट, विस्थापित होना, ये भी इसका एक सिनोनिम बन सकता है। या आपने एक वर्ड और देखा होगा क्विक सिल्वर। क्या देखा होगा? क्विक सिल्वर। और क्विक सिल्वर का मतलब होता है बहुत तेजी से बदलना, यानी कहीं भी रुकना ना। और क्विक सिल्वर आपको पता है पारे को भी बोलते हैं, किसको? मरकरी या पारे को भी क्विक सिल्वर बोलते हैं। और इरेटिक का ये सिनोनिम भी है। और अगर कोई पीजीटी हिस्ट्री की प्रिपरेशन कर रहे हैं और वो लेक्चर देख रहे हैं तो आपको पता है कि एक बार क्विक सिल्वर पे क्वेश्चन भी पूछा गया था। टीजीटी एसएसटी या पीजीटी हिस्ट्री की जो प्रिपरेशन कर रहा है उनके लिए वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। क्विक सिल्वर मतलब चंद्रशेखर आजाद को भी क्विक सिल्वर बोला जाता है। और ये किसने बोला था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। और इसके अगर मैं सिनोनिम देखूं तो एक सिनोनिम आपको और मिल सकता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट कौन सा है? इरेगुलर, मतलब रेगुलर ना हो। ये चार पांच इसके जो मैंने आपको वर्ड बताए हैं, पहला अनसर्टेन, फिकल, क्विक सिल्वर और इरेगुलर, ये इसके क्या हैं? सिनोनिम्स हैं। अपने से सब्सिडाइज पूछा था, सब्सिडाइज मतलब सहायता देना, और कंट्रीब्यूट का मीनिंग भी क्या होता है? सहायता देना। ये फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर होगा। बाकी अपने तीन वर्ड देख रहे हैं उसके क्या क्या अर्थ होंगे। तो दूसरा जो अर्थ है वो है आर्बिट्रेटरी। क्या है? आर्बिट्रेटरी। और इसका जो मीनिंग है वो है मनमाना। कई बच्चे अपनी मन, अपनी मन की मर्जी करते हैं, तो ये उसका अर्थ है स्वेच्छाचारी या जो अपने मन की करता हो, उसका मीनिंग है ये। पहला जो अपने पास दे रखा है वो है वागीश।
वागीश का मतलब क्या होता है? शरारती, नटखट, मजाकिया, ये इसका अर्थ है। अपने से सब्सिडाइज पूछा था तो उसका जो ऑप्शन है वो है कंट्रीब्यूट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये जो सेकंड जो आपके सामने पूछा गया है ये, ये टीजीटी में पूछा गया था, आर्बिट्रेरी का मीन क्या होता है, उसका सिनोनियम पूछा गया था। तो आर्बिट्रेरी का मीन क्या होता है? मनमाना, जो अपने मन की मर्जी करता हो, ये याद रखना थोड़ा सा आप। थर्ड क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, कहता है select the word that is opposite in the meaning to the word given below, यानी जिस जो वर्ड दे रखा है उसके बिल्कुल ऑपोजिट पता करना है, यानी एंटोनियम पता करने के लिए बोल रहा है। डीएसएसपी पीआरटी 2022 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो पहला देखिए वर्ड क्या दे रखा है अपने को, वर्ड दे रखा है अधेरेंस। क्या दे रखा है? अधेरेंस। अधेरेंस का मीनिंग होता है किसी से लगाव रखना, किसी का समर्थन करना, किसी के प्रति निष्ठा रखना, यानी डेडिकेशन। क्या होता है? किसी के प्रति लगाव रखना, किसी के प्रति समर्थन रखना, किसी के प्रति निष्ठा रखना, किसी के प्रति डेडिकेशन रखना, ये क्या होता है स्टूडेंट? इसका अर्थ होता है। और अगर मैं इसके और मीनिंग देखूं तो पहला जो अपने पास दे रखा है वो दे रखा है कोहिशन। कोहिशन का मतलब भी क्या होता है स्टूडेंट? किसी के प्रति एकजुटता रखना, ये बिल्कुल इसका सिनोनियम कह सकते हैं अपने। दूसरा है लॉयल्टी। लॉयल्टी का भी सिमिलर सा वर्ड होता है, किसी के प्रति लगाव रखना या किसी के प्रति वफादारी रखना, तो ये भी इसका सिनोनियम है। नेक्स्ट है अटैचमेंट। अटैचमेंट भी क्या होता है स्टूडेंट? एक, एक तरह से किसी के प्रति चिपकाव या लगाव कह सकते हैं। तीनों हल्के हल्के सिमिलर हैं इसके बिल्कुल। और चौथा है स्टूडेंट, चौथा जो है वो है अनस्टेडीनेस, जो है असंतुलन होना, अस्थिर होना। तो ये मैं ये भी कह सकता हूँ, अभी मैंने आपको कुछ पहले, कुछ टाइम पहले एक वर्ड सिखाया था, दूसरा आपको मैंने इरेटिक समझाया था। तो इरेटिक से मिलता मिलता जुलता है अस्थिर, असंतुलन होना या किसी के प्रति अलगाव रखना। तो जो फोर्थ ऑप्शन है इसका ऑपोजिट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखिए student, select the word that is opposite, यानी ऑपोजिट अपने को फाइंड करना है जो वर्ड दे रखा है। तो वर्ड देखिए क्या दे रखा है, वोरेसियस। और वोरेसियस क्या होता है स्टूडेंट? एक तरह से लालची, भुक्खड़, यानी जो जिसको काफी खाने की भूख हो। वोरेसियस का मतलब क्या होता है? भुक्खड़, लालची, पेटू, यानी बहुत ज्यादा उत्सुक होना किसी चीज के प्रति, या मैं कह सकूं एसुरेंट। क्या होता है? एसुरेंट। ये इसका क्या होगा स्टूडेंट? सिनोनियम होगा। किसी चीज के प्रति बहुत ज्यादा उत्सुक होना, यानी बहुत टाइम से कोई व्यक्ति भूखा हो, बहुत खाने की जिसको इच्छा हो, अपने से इसका बिल्कुल जस्ट ऑपोजिट पूछा है। तो ऑपोजिट देखते हैं स्टूडेंट क्या होगा इसका। तो अपने पास वर्ड दे रखे हैं, पहला वर्ड दे रखा है एविड। देखिए एविड होता है, जो एविड का मतलब होता है उत्सुक, किसी के प्रति ललायित होना। अपने से ऑपोजिट पूछा था। वोरेसियस का मतलब होता है पेटू, लालची, भुक्खड़। तो ये तो हो नहीं सकता, एविड तो गलत है। एविड का मतलब होता है किसी चीज के प्रति ललायित होना, उत्सुक होना। नेक्स्ट है प्रोडिगियस, कौन सा वर्ड है? प्रोडिगियस। प्रोडिगियस का मतलब क्या होता है? एक तरह से लाजवाब होना, अद्भुत होना, विस्मयकारी होना, या मैं कह सकूँ आश्चर्यचकित कोई चीज होना, तब अपने इस वर्ड को यूज करते हैं प्रोडिगियस को। तो ये भी नहीं हो सकता। तीसरा वर्ड देखिए स्टूडेंट, इनसेंटिबल। इनसेंटिबल का मतलब होता है जिसके न बुझने वाली, क्या कोई चीज जिसकी तृप्ति ना हो गई हो, अपने को कोई अभी प्राप्त होने वाली हो, बहुत कुछ खा लिया हो लेकिन भूख अभी भी कायम हो, तो अपने कह सकते हैं इनसेंटिबल का मतलब होता है जिसके खाने की इच्छा बहुत ज़्यादा हो, जितना मर्जी खा ले लेकिन उसका पेट अभी भी खाली है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि वोरेशियस का जो ऑपोजिट वर्ड है वो है इनसेंटिबल। क्या है? इनसेंटिबल। सेटिस्फाइड तो मतलब है आपको एक तरह से संतुष्ट होना किसी के प्रति, ये तो गलत है। तो इनसेंटिबल इसका क्या होगा स्टूडेंट? इनसेंटिबल इसका एंटोनियम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth, select the word that is similar, यानी अपने को सिमिलर वर्ड ज्ञात करना है, सिनोनियम पता करना है उस वर्ड का। DSSB TGT में पूछा गया है और वो वर्ड देखिए, वर्ड क्या दे रखा है अपने को, डीबेस्ड। देखिए कोई चीज किसका बेस होता है और उसका बेस गिरा दें, यदि उसके मूल्य में अपने कमी कर दें, और मूल्य में अपने किसी चीज की कमी करते हैं करप्शन करके, यानी भ्रष्टाचार करके। तो डीबेस्ड का मतलब होता है किसी चीज का मूल्य घटाना, भ्रष्टाचार करना, या मैं ये कह सकता हूँ डिप्रेव करना। इसका एक बहुत अच्छा मीनिंग है जो एलडीसी एग्जाम में पूछा गया था, सिनोनियम एंटोनियम में डिप्रेव। तो डिप्रेव का मतलब क्या होता है? भ्रष्टाचार करना, या मैं कह सकता हूँ मूल्य घटाना। और डीबेस्ड का मतलब भी वही होता है, भ्रष्टाचार करना। और जो थर्ड ऑप्शन है करप्टेड, वो इसका बिल्कुल सिमिलर होगा और अपने से सिमिलर पूछा था, तो करप्टेड क्या होगा और डीबेस्ड इसका क्या होगा, सिमिलर होगा। तो अपने और वर्ड देखें तो और वर्ड क्या दे रखे हैं अपने को, एक फोर्थ वर्ड दे रखा है। फोर्थ वर्ड देखिए, फोर्थ वर्ड देखा है एमिनेबल। और एमिनेबल का मतलब होता है किसी के प्रति आज्ञाकारी होना, किसी के वश में होना, किसी के प्रति जिम्मेदारी प्रकट करना अपनी। तो एमिनेबल का मतलब क्या होता है? वश में होना, आज्ञाकारी होना, यानी ओबिडेंट होना। एक और वर्ड दे रखा है अपने को, क्या दे रखा है? इनएमिडेम, इमएमिनेबल। इनएमिनेबल का मतलब होता है न सुधरने के योग्य है, जिसमें कभी सुधार नहीं किया जा सकता। सुधार मतलब जितना मर्जी कर सकते हैं लेकिन उसमें सुधार नहीं कर सकते, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं अनएमिनेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the word that means the same as the given word, यानी अपने को सिमिलर फाइंड करना है, सिनोनियम फाइंड करना है। DSSB PRT 2022 में पूछा गया है। वर्ड है बैशफुल। बैशफुल का मतलब है जो शर्म करता हो, संकोच करता हो, शर्मीला हो, लज्जालू हो, यानी मैं ये कह सकता हूं डिफिडेंट हो, शाई हो, डी क्या हो, पहला तो शाई हो। अपने सिनोनियम पूछा था तो डायरेक्ट ही अपने को दे रखा है शाई।
बैशफुल का मतलब होता है शर्म करने वाला, लज्जा करने वाला, संकोच करने वाला। डिफिडेंट, एक और होता है diffident, D I double F I D E N T, diffident. और ये जो सी ऑप्शन है इसका क्या होगा? सिनोनियम होगा। इसमें एक वर्ड दे रखा है बी, जो कई बार एग्जाम में पूछा गया, गैरुलस। देखिए गैरुलस का मतलब होता है जो बहुत ज्यादा बोलता हो, यानी वाचाल हो, चैटर बॉक्स हो, ग्लिप ट्रेकर हो। इसका एक चैटर बॉक्स भी यूज किया जाता है, कई बार वर्ड यूज किया जाता है चैटर बॉक्स, यानी मीठी मीठी बातें करने वाला। एक ग्लिप टेकर जो मीठी मीठी बातें करने वाला होता है। तो ये इसके क्या हो, सिनोनियम होंगे। एक वर्ड और दे रखा है कावर्ड। कावर्ड का मतलब होता है डरपोक। क्या होता है? डरपोक। स्नीक वर्ड भी यूज किया जाता है जो चोरी, चोर, चोरी करके भागने वाला हो, कावर्ड यानी डरपोक हो। और एक्सप्रेसिव का मतलब होता है, आपको पता है, एक्सप्रेस करना, किसी के प्रति फीलिंग, भावना प्रकट करना, भावसूचक शब्द है पहला तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट सेवंथ क्वेश्चन देखिए, select the most appropriate synonym of the given word. PGT pol science 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है। वर्ड देखिए, वर्ड दे रखा है अपने को कॉन्सेंसस। क्या दे रखा है? कॉन्सेंसस। कॉन्सेंसस का मतलब होता है किसी के प्रति एक तरह से सर्वसम्मति प्रकट करना, किसी के प्रति, किसी वर्ड के प्रति सहमति प्रकट करना, सामंजस्य रखना, तालमेल बनाना, सर्वसम्मति बताना, ये आमतौर पर सभी की एक जैसी इच्छा होना। वर्ड का अर्थ क्या हो गया? कॉन्सेंसस का वर्ड हो गया एक तरह से सहमति प्रकट करना, सामंजस्य प्रकट करना, तालमेल बनाना। और एग्रीमेंट का जो अर्थ होता है किसी के प्रति एग्रीमेंट करना, यानी किसी से समझौता कर लेना, तो इसका जो अपने पास सिनोनियम होगा कॉन्सेंसस का, वो क्या होगा? एग्रीमेंट होना। अब अपने को पहला वर्ड दे रखा है डिस्कॉर्ड। क्या दे रखा है? डिस्कॉर्ड। और इसके बाद दे रखा है डिसेंशन। इन दोनों का मतलब होता है किसी से कलेश करना, किसी के, किसी के साथ लड़ाई करना। तो दोनों एक जैसे वर्ड हैं, डिस्कॉर्ड और डिसेंशन। तो किसी के प्रति कलेश करना, किसी के प्रति क्या करना, लड़ाई करना, मतभेद करना, क्लेश करना। और अपने पास एक दे रखा है डैनियल। डैनियल का मतलब है अस्वीकार करना, नकार करना, नकार मतलब मना कर देना, इनकार करना देना, ये इसका अर्थ होगा। डिस्कॉर्ड, डिसेंशन, इसका मतलब है क्लेश करना, लड़ाई करना। और डैनियल का मतलब है अस्वीकार कर देना, मना कर देना, नकार कर देना। और एग्रीमेंट का मतलब है समझौता करना। और कॉन्सेंसस का मतलब कि क्या होता है? सहमति करना, सामंजस्य करना या तालमेल करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने को। तो क्वेश्चन देखिए student, eighth question, select the word that is similar, जो बिल्कुल सिमिलर हो, पीजीटी हिस्ट्री में पूछा गया है। वर्ड देखिए स्टूडेंट क्या दे रखा है, प्रिकोशियस। देखिए प्रिकोशियस का मतलब होता है जो समय से बहुत पहले हो, जो समय से बहुत पहले हो। प्री का मतलब पहले हो ना, प्रिकोशियस का मतलब होता है जो समय से पहले हो। यानी मैं एक तरह से कह सकता हूं अकाल प्रौढ़, एक मीनिंग होता है अकाल प्रौढ़, आपने साइकोलॉजी में सुना होगा, जो समय से पहले विकसित हो चुका हो, यानी जिसमें प्री मेच्योरिटी पहले आ चुकी हो। एक इसके सिनोनियम है प्री मेच्योरिटी, बहुत अच्छा शब्द है प्री मेच्योर होना, समय से पहले मेच्योर हो जाना, यानी मेच्योर की जो एज है उससे पहले भी मेच्योर हो जाना। या मैं कह, कह सकूं इसका एक और है अनटाइमली, ये भी इसका क्या है सिनोनियम है, समय से पहले होना, अनटाइमली। या मैं एक और कह सकता हूँ टाइमलेस या प्रीमेच्योर, ये इसके तीन सिनोनियम हैं। इसका मतलब है समय से पहले विकसित होना, समय से पहले जि, जिसका समय आया हो लेकिन उससे पहले ही वो बात कर देना। प्रिकोशियस का मतलब होता है समय से आगे होना, तो एडवांस का मीनिंग भी क्या होता है, समय से आगे होना। एडवांस कोई चीज़ होती है वो समय से पहले आती है, तो इसका जो सिनोनियम होगा वो क्या होगा, एडवांस होगा। बाकी आपने सबने अनाउंस का मीनिंग देखा होगा, कन्वेंस का मतलब देखा होगा, सुफाइस का मीनिंग होता है कंप्लीट, सेटिस्फाइड, बी इनफ, यानी पर्याप्त है, बस अब ठीक है, अब वो जितना था वो है हमारे पास, पर्याप्त है, कंप्लीट है, पूरा हो चुका है, सेटिस्फाइड यानी अब संतुष्ट है हम। सुफाइस का मतलब क्या होगा, ये होगा। कन्वेंस का मतलब आपको पता होता है किसी के लिए राजी होना, अनाउंस का मतलब घोषणा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट जो डीएसएसबी फिजिकल एजुकेशन में पूछा गया 2021 में। क्वेश्चन देखिए, अपने से एंटोनियम पूछा गया है कि एंटोनियम बताइए, यानी ऑपोजिट वर्ड बताइए। तो वर्ड दे रखा है इमिनेंट। देखिए इमिनेंट का मतलब होता है जो आपके बिल्कुल साथ या बगल में बैठा हो, बिल्कुल आपके बगल वाला हो या आपका पड़ोसी हो, बिल्कुल समीप में हो, प्रॉक्सीमेट हो, क्लोज हो, नियर बाय हो, एडजॉइनिंग हो, बगल वाला हो। ये बहुत अच्छा वर्ड है स्टूडेंट। आपने इसका एक बहुत अच्छा, आपने अगर एंगल पढ़े होंगे बचपन में तो आपने एक वर्ड देखा होगा, ये A D J A C E N T, एक आपने एंगल देखा होगा एडजेसेंट, कौन सा, एडजेसेंट, एडजेसेंट एक एंगल देखा होगा जो बिल्कुल आसन कोण वाला होता है, वो इसका सिनोनियम है। क्या है, सिनोनियम है। तो और इसका एक और इम्पेंडिंग, इम्पेंडिंग का मतलब ये होता है जो आपके बगल में बैठा हो, आपका साथ वाला हो, आपकी चेयर के साथ बैठा हो, क्लोज हो, नियर बाय हो, प्रॉक्सीमेट हो। और अगर मैं देखूं थ्रेटिंग, थ्रेट, थ्रेट तो एक वर्ड धमकी देना, आपको पता होगा। रिमोट, रिमोट का मतलब जो बहुत दूर हो, क्या हो, साइटनेस हो, यानी आंखों से दूर हो, क्या हो, आंखों से दूर हो, डिस्टेंट हो, दूर हो, तो ये इसका क्या होगा, ऑपोजिट वर्ड हो गया। क्या हो गया, ऑपोजिट वर्ड हो गया। नेक्स्ट देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, tenth, select the word that is opposite meaning, यानी एंटोनियम बताना है अपने को। वर्ड दे रखा है पोल्ट्री। देखिए पेल्ट्री या पोल्ट्री, इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है बहुत छोटा होना, बहुत नीच होना, नीच मतलब छोटा, यानी नगण्य, यानी अपने ग्रहों के लिए वर्ड यूज करते हैं पोल्ट्री।
कौन सा पोल्ट्री? क्षुद्र ग्रह के लिए वर्ड यूज करते हैं अपने पोल्ट्री। बहुत छोटा होना, ट्रिवियल होना, ट्रिवियल मतलब ये भी एक तरह से क्या होता है, इसी का सिनोनिम है काउंट आउट, बहुत छोटा, जो मतलब दिख जाए अपने, दिखे ना एक तरह से, बहुत नग्न है, इनसिग्निफिकेंट, नेग्लिजिबल, जो दिखे ना अपने को, लेंस से देखना पड़े, उसके लिए पोल्ट्री का यूज करते हैं, क्षुद्र ग्रहों के लिए यूज करते हैं। माइजली, ये भी एक तरह से बहुत कम मात्रा के लिए यूज किया जाता है। पैथेटिक, देखिए पैथेटिक का मतलब होता है डिसअपॉइंट होना, फ्रस्ट्रेट होना, ये इसका मतलब निराशा से रिलेटेड है। जो नेक्स्ट अपने पास वर्ड रह गया सबस्टेंशनल, ये होता है अधिक मात्रा में होना, ये बिल्कुल इसके ऑपोजिट है स्टूडेंट। ये जो दो वर्ड हैं पेलेंट्री और ट्रिवियल, ये एक दूसरे के सिनोनियम है। माइजली बहुत कम मात्रा में, पैथेटिक डिसअपॉइंट होना या फ्रस्ट्रेट होना, निराश होना, और जो चौथा वर्ड है वो इसके क्या है, ऑपोजिट है स्टूडेंट। ये थे स्टूडेंट हमारे कुछ सिनोनियम एंटोनियम जो लास्ट ईयर के एग्जाम में पूछे गए हैं, और इसके साथ जो तीन तीन ऑप्शन थे वो भी मैंने ज़्यादातर आपको बताने की कोशिश की है ताकि आपके किसी काम आ सकें। I hope so आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, और ये लेक्चर आपको इसी तरह मिलते रहेंगे। जैसे आज दस क्वेश्चन किए हैं, कल भी आपको दस क्वेश्चन फिर मिलेंगे। डेली टिल the exam तक लगभग जितने भी पेपर थे, सौ दो सौ पेपर थे, तो लगभग दो या तीन सौ सिनोनिम एंटोनियम होंगे जो आपको लगभग बीस या तीस दिनों में ही आपके कंप्लीट हो जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को फॉलो कर लीजिए ताकि जो लेक्चर आपको डेली मिल रहे हैं उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।